So my dear student, CBSE board ने जो अपना सैंपल पेपर है वो लॉन्च कर दिया है। ये तो आप सभी को पता लग ही गया होगा। सैंपल पेपर में से कौन से सब्जेक्ट का पेपर किस तरीके से निकालना है वो भी आप लोगों को पता लग गया होगा। बट अब पता लगाने वाली बात पता है क्या है, आप लोग जो सोच रहे थे कि CBSE का paper pattern चेंज होगा, तो ना जी, अभी CBSE ने कोई अपना paper pattern चेंज नहीं किया है। सैंपल क्वेश्चन पेपर में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है। पहले भी यहाँ पर 16 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते थे, 5 शॉर्ट आंसर होते थे, 7 शॉर्ट आंसर, अ, क्वेश्चंस होते थे, सेवन, अ, 2 केस बेस्ड, अ, या केस स्टडी वाले होते थे और 3 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते थे। तो अभी भी वैसा ही पैटर्न है, कोई ज़्यादा मेजर चेंजेस यहाँ पर है नहीं। वही 70 मार्क्स का पेपर है जो कि 3 घंटे तक यहाँ पर आप लोगों को सॉल्व करना पड़ेगा। ओके, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, paper pattern में किसी तरह का कोई बहुत ज़्यादा ऐसा ड्रेस्टिक चेंज देखने को नहीं मिला है। अब CBSE का जो सैंपल क्वेश्चन पेपर है 2024-25 वाला केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर जो 043 इसका केमिस्ट्री का पेपर का कोड है, वो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस आए हैं और उनकी साथ के साथ में यहाँ पर Marking Scheme भी है। देखिए आप सब बच्चे जो हैं पढ़ते तो सभी बच्चे हैं, ठीक है, बट हम लोगों को एक्चुअली ये नहीं मालूम होता है कि CBSE में हमें क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से देना होता है, है ना। अगर क्वेश्चन का आंसर देना सीख गए ना, मुफ्त में मार्क्स मिल सकते हैं आप लोगों को, कोई बिना मेहनत के भी मार्क मिल, मिल सकते हैं अगर आपको Marking Scheme के थ्रू अगर आपको क्वेश्चन पेपर का आंसर देना आपको आता है तो, ठीक है। तो देखो कैसे करते हैं। पहला ही क्वेश्चन यहाँ पर मैं लेकर के आई हूँ, सेक्शन ए। देखो यहाँ पर सेक्शन ए में 16 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जो कि 1 मार्क के होंगे हर एक क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है ammonolysis of ethyl chloride followed by reaction of amine so formed. ये सारे के सारे जितने भी क्वेश्चंस है ना, ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको एमसीक्यूज ही मिलेंगे और एमसीक्यूज के यहाँ पर आंसर दिए हुए हैं। जैसे इसका आंसर सी वाला है। अब यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन पेपर पूरा सॉल्व करके तो नहीं बताऊंगी, उसमें काफी टाइम चला जाएगा। क्वेश्चन पेपर आपके सामने है, Marking Scheme आपके सामने है, यहाँ से आप इसके बिल्कुल आंसर डिट्टो। ये जो Marking Scheme बनाई जाती है ना बच्चों, ये बनाई जाती है आपकी एनसीईआरटी की बुक से। कई बार तो Marking Scheme में यहाँ पर एनसीईआरटी पेज नंबर भी लिख करके CBSE दे देती है, ठीक है। तो आपको Marking Scheme पे भी खास ध्यान रखना है सैंपल क्वेश्चन पेपर के साथ साथ। अभी देखो यहाँ पर कॉलम टाइप के क्वेश्चन भी आएंगे। अच्छा, ये जो क्वेश्चंस होंगे ना एमसीक्यू वाले, इन क्वेश्चंस की तैयारी करने के लिए सबसे बढ़िया काम यही होगा कि आप प्रीवियस ईयर के नीट के क्वेश्चंस या जेई के क्वेश्चंस उठा लेना, तो आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी यहाँ से, ठीक है। डायपोल मोमेंटम पे से क्वेश्चन आया है, कॉलम टाइप के क्वेश्चंस भी यहाँ पर आए हैं, देख लीजिए आप।
डी एंड एफ ब्लॉक का है ये, है ना। डी एंड एफ ब्लॉक में क्वेश्चन जो है आया है, कॉलम टाइप का क्वेश्चन आया है। तो ये फोर्थ वाला क्वेश्चन देखिए बच्चों, ये वाला क्वेश्चन ग्राफ वाला क्वेश्चन है। तो CBSE क्या कर रहा है, हर एक तरीके से, हर एक पैटर्न पे से क्वेश्चन उठाने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरीके से आपको ग्राफ वाले क्वेश्चंस भी मिलेंगे, कॉलम टाइप के क्वेश्चंस भी मिलेंगे। अच्छा, विजुअली चैलेंज लर्नर्स के लिए भी यहाँ पर हो सकता है शायद ब्रेल जो लिपि है उसमें आंसर्स या क्वेश्चंस देने की जो बात हुई हो, इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है विजुअली चैलेंज लर्नर्स, दोनों में ही आंसर डी है, आपको ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। CBSE जो है ना बहुत माइंडेड है, CBSE हर एक चीज़ को ध्यान में रख करके ही पेपर सेट करता है। देखो जो विजुअली चैलेंज लोग नहीं हैं उनका भी डी आंसर आ रहा है और विजुअली चैलेंज लर्नर्स का भी आंसर जो है वो डी ही आ रहा है। तो आप किसी भी कंडीशन में डी ऑप्शन जो है करेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट देखो आप न्यूमेरिकल टाइप का जो क्वेश्चन होगा वो भी यहाँ पर दिया हुआ होगा, है ना। आपको ये जो रिएक्शन टाइप के जो ऑर्गेनिक वाले जो क्वेश्चन है उसमें नेम रिएक्शन टाइप के जो क्वेश्चंस होंगे वो भी यहाँ पर मिलेंगे। इस तरीके से आपको देखो फॉर्मूला वाले क्वेश्चंस जिस तरीके से मतलब पूरा हर एक चीज़ का ध्यान रखा है CBSE ने एमसीक्यू में भी। तो सोचो आप कि जब आपका जो पेपर आएगा जिसमें एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस नहीं होंगे उसमें कितने वेरिएशंस आपको देखने को मिलेंगे। तो ये सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए मेरे हिसाब से तो आप लोगों को देखो रीजन असर्शन वाले क्वेश्चंस भी हैं, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। तीन से चार रीजन असर्शन टाइप के क्वेश्चन डालें तो सेक्शन ए की अगर अच्छे से तैयारी करनी है ना, आप लोग क्या करेंगे, आप प्रीवियस ईयर के नीट के क्वेश्चन पेपर्स, प्रीवियस ईयर के जेई के क्वेश्चन पेपर्स उठा लेना, उनसे आपकी अच्छे से तैयारी हो जाएगी। हर एक चैप्टर से कम से कम सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन का लगाने की कोशिश करना, वरना बहुत सारे बच्चे ये सोच के जाते हैं एमसीक्यू ही तो है, हम तो तुक्का मार के आ जाएंगे। बेटा यही एमसीक्यू आपकी जो परसेंटेज है ना उसको घटाया बढ़ा सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि एमसीक्यू में तुक्के नहीं लगाने, लॉजिक लगाने, ठीक है। नाउ हम बात करते हैं सेक्शन बी की। अब सेक्शन बी में कितने क्वेश्चंस आएंगे देख लीजिए, पांच क्वेश्चंस आएंगे और हर एक क्वेश्चन दो दो नंबर का होगा, ठीक है। मतलब सेक्शन बी में फाइव क्वेश्चंस और हर एक नंबर, एक क्वेश्चन जो है वो दो नंबर का होगा। अब ये दो नंबर किस तरीके से स्प्लिट है वो देखिए। सेवनटीन्थ क्वेश्चन देखिए, सेवनटीन्थ क्वेश्चन का एक तो ए और एक बी पार्ट है। देखो यहाँ पर आप एक ए और एक बी पार्ट है, और यहाँ पर देखो आप दो नंबर पूरे एक साथ नहीं है। अगर आपने ये सही किया है तो आपको एक नंबर मिल जाएगा और ये सही किया है तो आपने एक नंबर गेन कर लेना है। बट इधर देखिए Marking Scheme की तरफ आइए। अब सेवनटीन्थ नंबर का क्वेश्चन जो है, सेवनटीन्थ नंबर के क्वेश्चन में Marking Scheme की तरफ जब आप आएंगे तो Marking Scheme को ध्यान से देखना मेरे बच्चों। वहां तो लिखा हुआ है कि सेवनटीन्थ का ए जो है पूरा का पूरा एक नंबर का है, बट ये पूरा का पूरा एक नंबर एक साथ नहीं मिलेगा, ये भी स्प्लिट है। अगर आपने solubility of gas inversely proportional to the value of Henry constant लिख दिया, यानी कि हेनरी कांस्टेंट और सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस के अंदर अगर आपने रिलेशन बता दिया तो आपको हाफ मार्क मिल जाएगा। And on increasing temperature, temperature बढ़ाने पर के एच की वैल्यू पर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो भी बता दिया तो भी आपको आधा नंबर मिल जाएगा। यानी कि क्वेश्चन को आपको ना तोड़ तोड़ के करना है। देखो क्वेश्चन क्या है, nitrogen gas is soluble in water, At temperature 293 Kelvin, the value of KH is 76.48 kilobar. How would the solubility of nitrogen vary, increases, decreases or remains the same at temperature above 293 Kelvin? अब ये यहाँ से यहाँ तक आप देखोगे एक क्वेश्चन दिख रहा है मुझे, यहाँ से यहाँ तक अभी जो बोला है ना ये एक क्वेश्चन है, है ना। उसके आगे जब मैं बढ़ूँगी, if the value of KH rises to 88.8 kilobar, what happens if the value of KH rises to, यानी कि यहाँ पर पहले तो आपको सॉल्युबिलिटी और KH में रिलेशन पूछ रहा है इनडायरेक्टली, और बाद में वो बोल रहा है कि टेम्परेचर और सॉल्युबिलिटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो ये दोनों ही चीज़ों के आंसर अगर आपने स्पेसिफिक करके दिए हैं तो आपको आधा फर्स्ट पार्ट का और आधा सेकंड पार्ट का मा-, पार्ट का जो है मार्क्स मिल जाएँगे। अदरवाइज अगर आपने एक ही रिलेशन दिया तो आपको आधा ही नंबर मिलेगा। कई बच्चे करवाते हैं, रीचेकिंग करवाते हैं, तो रीचेकिंग में ये देखने को मिलता है कि हमने तो अच्छा किया था, हमारे नंबर पता नहीं क्यों कम आए हैं। CBSE में कभी भी कम नंबर नहीं आते हैं। I am a board examiner, मुझे पता है CBSE की कॉपीज़ किस तरीके से चेक होती है। इवन जिन बच्चों के नंबर नहीं भी आ रहे होते हैं ना, उनको भी अच्छे खासे नंबर दिए जाते हैं। CBSE बहुत ध्यान रखता है अपने स्टूडेंट्स का, तो ध्यान रखिए इस बात को। CBSE के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाने के पहले हमारी गलती एक बार हम रिवाइज कर लें। अगली बात देखिए, अब यहाँ पर भी देखो सेवनटीन का ऑप्शन भी दे रखे, देखो 17 का ए ऑप्शन, 17 का बी ऑप्शन है ना। यहाँ पर देखो बी ऑप्शन में ए क्वेश्चन देखो, a soda bottle will go flat, lose its fizz faster in Srinagar than in Delhi, is this correct, why और why not. अब देखो यहाँ भी दो चीजें हैं, इसीलिए यहाँ पर भी आपको जो आंसर देखने को मिलेगा ना, उसमें जब आप देखेंगे तो Marking Scheme जो है अलग तरीके से काम करेगी। एक नंबर पूरा का पूरा एक साथ नहीं, हर एक सेक्शन का हर एक पार्ट का आपको अलग से नंबर मिलेगा, तो ध्यान रखिएगा, है ना। जितना भी आता है, जो भी आता है, कोई क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में से कुछ ना कुछ ऐसा है जो आप लोगों को आता है, है ना। तो आप ध्यान रखना, और जो आपको आता है ना उसी से रिलेट करता हुआ अगला पार्ट भी होगा। इसका मतलब आप जो है बहुत अच्छी तरीका से तैयारी कर रहे हैं और उसका बहुत अच्छा प्र-, परिणाम जो है आप लोगों को मिलने वाला है। नाउ आईयूपीएसी नेमिंग के ऊपर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से यहाँ पर है, और ये भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का ही है। अब देखो आधा आधा दे रखा है, अगर ये वाला किया तो आधा नंबर इसका, आधा नंबर इसका, इस तरीके से। और आगे चले, देखिए 19 क्वेश्चन में आपको एक सेल बनाया हुआ है, यानी कि ये डायग्राम वाले क्वेश्चंस भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और Marking Scheme जो है वो देखो, represent the cell shown in figure first, मतलब इसका एक नंबर पूरा का पूरा। Name the carriers of current in the salt bridge. Salt bridge में जो करंट के कैरियर्स हैं वो कौन है, आयंस है क्या है, वो आपने अगर लिख दिया तो आधा number. And write the reaction taking place at anode, anode की जो हाफ रिएक्शन है वो अगर लिख दे तो आपको आधा नंबर, यानी कि टू द पॉइंट आंसर देना है। देखो CBSE जो है ना वो आपसे बोलती है टू द पॉइंट आंसर दो और नंबर ले जाओ।
CBSE को भी बेकार की इधर उधर की बातों से कोई लेना देना नहीं है, केवल क्वेश्चन पढ़ना है, उसके पार्ट को समझना है, टू द पॉइंट आंसर देना है, काम हो जाएगा। और आप जो हैं ये जो कुछ टिप्स मैं दे रही हूँ ना, इनसे CBSE में बहुत कम मेहनत करके भी आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। कोई ज़्यादा ऐसा हेक्टिक लेने वाला या दिमाग में जोर देने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। आगे देखें, अब ये रिएक्शन टाइप के हैं, अब मेजर और माइनर प्रोडक्ट बताने हैं इनमें से आपको। तो ये सारा जो ऑर्गेनिक का पार्ट है वो, वो मैं हमेशा बताती हूँ आप लोगों को। रिएक्शन मैकेनिज्म जो और, और जीओसी जो है पार्ट, रिएक्शन मैकेनिज्म और जीओसी वाला पार्ट जो है, अगर आपने वो स्ट्रॉन्ग कर लिया तो ये वाला पोर्शन आपका बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगा। प्रेजेंस ऑफ कार्बोनिल ग्रुप, ये सारे क्वेश्चंस जो हैं वो उनकी Marking Scheme आप देखो, हाफ हाफ पार्ट में एक एक मार्क जो है वो स्प्लिट किया हुआ है, तो आप ध्यान रखिए। जैसे कि ये वाला है, यहाँ पर मेजर और माइनर दोनों पूछे हैं और ये एक नंबर का है ना, तो मेजर लिखने पर हाफ मार्क और माइनर लिखने पर भी हाफ मार्क मिलेगा। हाँ, बट अगर मेजर लिख दिया माइनर नहीं लिखा ना, तो हाफ डिडक्ट भी हो जाएगा, ध्यान रखना। सेक्शन सी, सेक्शन सी, सी में भी जो है सेवन क्वेश्चंस आएंगे और हर एक क्वेश्चन जो है तीन नंबर का होगा और तीन नंबर भी एक साथ नहीं, देखो आप इस तरीके से हर एक क्वेश्चन के जो है नंबर अलग-अलग डिवाइडेड होंगे। जैसे 23 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर देखो, हर एक क्वेश्चन के देखो तीन पार्ट्स में क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन जो है वो डिवाइडेड है और हर एक पार्ट का एक मार्क अलग से दिया हुआ है। और 23 वाले की यहाँ पर Marking Scheme भी जब आप देखेंगे तो यहाँ पर हर एक क्वेश्चन का आंसर देने पर आपको वन मार्क पूरा का पूरा मिल रहा है, ठीक है ना। 24 वाला भी देख लीजिए, वन टू थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, वन टू थ्री नंबर इसके हैं यहाँ पर। तो 24 वाले में भी आप देखोगे कि जब आप थर्ड पार्ट या फिर जब और वाला जब आप, आप करेंगे तो इसमें क्या पूछा है, एक्स और वाई कंपाउंड के बारे में पूछा है ना, तो आइडेंटिफाई एक्स और वाई, दो अलग अलग चीजें पूछिए। एक्स निकाल दिया तो आधा नंबर, वाई निकाल दिया तो आधा नंबर। देखो इस तरीके से, ये देखो एक्स और वाई अलग अलग लिख दिए तो आधा आधा, पर एक्स लिखा है वाई नहीं लिखा है तो फिर आधा डिडक्ट भी हो जाएगा। थोड़ा सा इस चीज का ध्यान रखना। बात करूंगी अभी न्यूमेरिकल्स पे, तो ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये तो सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं। यहाँ देखिएगा थोड़ा न्यूमेरिकल पोर्शन की तरफ मैं आती हूँ। सेक्शन डी में मुझे अभी यहाँ तक मुझे कोई न्यूमेरिकल, ये वाला न्यूमेरिकल नजर आया 28 में। 28 को आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। एक क्वेश्चन, सेल रिएक्शन दे रखी है, सेल रिएक्शन में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू दी हुई है। अब बोल रहा है calculate standard EMF of a cell. अब इस क्वेश्चन की Marking Scheme पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा बच्चों। ये देखिए 28 का फर्स्ट जो सॉल्यूशन है वो उस पर ध्यान दीजिएगा। ई नॉट सेल, आपने अगर फॉर्मूला रख दिया इस क्वेश्चन में, देखो इस सेल को, पहले इस क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे पूरा। Equilibrium constant of cell reaction, ये सेल रिएक्शन दी हुई है जिसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है four point six one seven into ten raised to power one eighty four.
यस, 184 ही है। अब standard EMF of the cell आपको कैलकुलेट करना है और ये पूरा का पूरा दो नंबर का है, यानी कि standard EMF of a cell, E naught of cell जो है वो आपको कैलकुलेट करना है। अब ई नॉट ऑफ सेल जो है इसका अगर फॉर्मूला आपने सही तरीके से लिख दिया ना बच्चों तो आपको आधा नंबर मिल जाएगा। यानी कि जो भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन होगा मोस्ट ऑफ द टाइम देखा जाता है कि न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमेशा दो नंबर का आता है, उसमें से आधा नंबर जो होता है वो आपको सही फॉर्मूला लिखने का होता है। देन जो आधा नंबर होता है वो फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करने का होता है। तीसरा जो आधा नंबर होता है जो वैल्यूज आप लोगों ने पुट की है उसकी कैलकुलेशन का होता है। और चौथा जो आधा नंबर होता है वो फाइनल आंसर विथ यूनिट का होता है। अगर आपने यूनिट ढंग से नहीं लगाई है ना तो फिर आपका जो हाफ मार्क है वो यहाँ से डिडक्ट हो जाएगा। तो यहाँ देखो आधा नंबर कब मिलेगा आपको, जब आप पूरा का पूरा सही फॉर्मूला यहाँ पर लगा करके देंगे। देन फिर आपने वैल्यू पुट कर दी फॉर्मूला में तो आपको आधा नंबर मिल जाएगा, देख लीजिए, और कैलकुलेशन करने का भी आधा नंबर मिल जाएगा, और फाइनल जो आंसर आप निकालेंगे उसका भी आपको आधा नंबर मिलेगा। तो दो नंबर जो हैं हाफ हाफ के फोर पोर्शंस में डिवाइडेड होते हैं। फर्स्ट आपको फॉर्मूला, सेकंड फॉर्मूले में वैल्यूज, थर्ड वैल्यूज की कैलकुलेशन, और fourth final answer with unit. अगर है तो यूनिट लिखनी है, नहीं है तो नहीं लिखनी है। यूनिट अगर नहीं लिखोगे तो आपका हाफ मार्क डिडक्ट हो जाएगा, चाहे आपका फाइनल आंसर सही क्यों ना हो। ठीक है, अगला देखिए ट्वेंटी एट्थ का बी वाला देखिए, what will be the E naught of the half cell. ये इसी सेल की बात हो रही है, ई नॉट की बात कर रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर भी वही एक नंबर का क्वेश्चन है, तो आधे आधे दो पोर्शंस में डिवाइडेड होगा। पहला जो है आपका फॉर्मूला के लिए और दूसरा जो है आपके फाइनल आंसर के लिए विथ यूनिट। ठीक है, नाउ सेक्शन डी की तरफ हम मुड़ते हैं। अब सेक्शन डी, आप ये जो जितने भी ये बोल्ड, अ, लेटर्स जो हैं यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन दी हुई होती है CBSE की तरफ से, उसको खास ध्यान से पढ़ा करो। जो 15 मिनट्स एक्स्ट्रा मिलते हैं ना आप लोगों को, वो इसीलिए मिलते हैं बच्चों ताकि आप जो है पेपर में अच्छे तरीके से इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करो, बाद में इफ और बट नहीं चलेगा। तो क्या लिखा हुआ है, the following questions are case based questions, each question has an internal choice and carries 4, यानी कि 2 प्लस 1 1 मार्क ईच। 4 मार्क्स हैं, एक क्वेश्चन 2 नंबर का है, दो क्वेश्चन 1 1 मार्क के होंगे। Read the passage carefully and answer the questions that follows. अब आपको ये पूरा का पूरा पैसेज पढ़ना है। पैसेज पढ़ने के बाद में ये जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं ए बी या बी और सी में से कोई एक आप कर सकते हो, और लास्ट में आपको दिया हुआ होगा डी। तो इस तरीके से आपको 3-4 क्वेश्चन यहाँ पर करने हैं, और 3-4 क्वेश्चन जब आप करेंगे तो आप उसके आंसर उस पैराग्राफ में से निकालने की कोशिश करेंगे। बट पैराग्राफ में से जब आप क्वेश्चन निकालने की कोशिश करें तो यहाँ थोड़ा सा ट्रिकी खेलना है कि ये जो आंसर्स आपने देने हैं, जो केस स्टडी वाला क्वेश्चन है उस पर बेस्ड जो क्वेश्चन के आंसर देने हैं ना, उसमें थोड़ा सा ट्रिकी खेलना आप लोग आप लोग उन क्वेश्चंस को अपने पूर्व ज्ञान से करना। जिस चैप्टर से रिलेटेड ये पैसेज है ना, उस चैप्टर के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है, न कि पैसेज में जो लिखा है उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि आप जो है कॉम्प्रिहेंशन वाला जो सब्जेक्ट है ना वो नहीं है हमारा। हम इंग्लिश या हिंदी या संस्कृत की बात नहीं कर रहे हैं, हम लैंग्वेज लैंग्वेज क्वेश्चन पेपर्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं। केमिस्ट्री में इस पैराग्राफ से बस आपको ये पता लगेगा कि ये कौन से चैप्टर से लिया गया है और उस चैप्टर में से ये क्वेश्चन लिए जाएंगे। तो कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिलता है कि क्वेश्चंस का जो रेलेवेंस है वो पैराग्राफ से कहीं ना देखने को मिलता ही नहीं है। वहाँ से सिर्फ आपको ये आइडिया लगाना है कि ये क्वेश्चंस जो हैं कौन से चैप्टर से आए हैं, ठीक है। तो पूर्व ज्ञान का भी इस्तेमाल करना, उस चैप्टर में जो भी आपने पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग इनके आंसर देने की कोशिश करना, ठीक है। नाउ बात करेंगे आगे, इस वाले क्वेश्चन को देखो, थर्टी वाले क्वेश्चन को, अमाइन चैप्टर वाला जो क्वेश्चन चैप्टर से ये लिया गया है, कंपाउंड दिया हुआ है, कंपाउंड वन, कंपाउंड टू, और यहाँ पर ये क्वेश्चन पेपर दिया हुआ है और इसमें देखो एक्सपेरिमेंटल डेटा टेबुलेटेड फॉर्म में भी दिया हुआ है और बाद में यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई ग्राफ वगैरह प्लॉट करना है, तो इसका भी जो आंसर है आप इस तरीके से वन एंड हाफ मार्क जो है अगर आपने ग्राफ सही प्लॉट किया है तो मिलेगा, आधा नंबर जो है इस ग्राफ को डिस्क्राइब करने के लिए मिलेगा, एक नंबर आपको इसकी कैलकुलेशन करने के बाद जो आंसर निकालोगे उस आंसर का मिलेगा। तो आपने क्या करना है, बस क्वेश्चन पेपर को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना है और Marking Scheme पे थोड़ा सा ध्यान देना। Marking Scheme का जो सार है वो यही है मेरे बच्चों कि आप लोगों को Marking Scheme का मतलब यही है कि टू द पॉइंट आंसर देना है, हर एक पॉइंट का आपको आंसर मालूम होना चाहिए और उनके आंसर बिल्कुल सही और साफ शब्दों में देना। यूनिट जहां लगती हो उनका ध्यान रखना, वरना यूनिट की वजह से भी नंबर कट जाएंगे। नाउ सेक्शन ई की बात करेंगे, पांच जो क्वेश्चन होते हैं लॉन्ग आंसर टाइप के होते हैं, ईच कैरी फाइव मार्क्स। अब पांच पांच नंबर के तीन क्वेश्चन आप लोगों को देखने पड़ेंगे सेक्शन ई में, ठीक है। और यहाँ पर ये देखो हर तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर डाले हुए हैं, टेबुलेटेड फॉर्म में भी डाले हुए हैं, डायग्राम वाले क्वेश्चंस भी डाले हुए हैं और हर एक क्वेश्चन जो है ना देखो आगे भी, ऐसा नहीं है कि आगे वाले क्वेश्चंस जो है उनको स्प्लिट कर दिया है छोटे छोटे मार्क्स में। ये देखो फाइव मार्क का पूरा एक क्वेश्चन है तो one mark one mark one mark one mark, यानी कि एक एक नंबर वाले पांच क्वेश्चंस को मिला करके एक क्वेश्चन बनाया है एक ही टॉपिक से उठा करके। तो आप जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो ना CBSE में, तो आप याद रखिएगा जब भी क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस करते हो तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़्यादा कीजिएगा। दो नंबर के एक नंबर के जो क्वेश्चंस हैं उन पे खास ध्यान देना। एमसीक्यू अगर करना है तो आप प्रीवियस ईयर के नीट के या जेई के पेपर्स उठा लेना, आपका आराम से CBSE बोर्ड में बहुत अच्छा परसेंट बनेगा। इसी शुभकामनाओं के साथ मैं Dr. Shruti Malviya आप लोगों को बोलती हूँ ऑल द बेस्ट।